हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का अपना चैनल knowledge point में। तो हम लोग आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे इस वीडियो में, जो कि आप लोग को जानना बेहद ही ज़रूरी होगी, क्योंकि इस वीडियो में हमने बहुत ही अच्छे प्रश्न दिए हैं आप लोग के लिए। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरे देखिएगा। तो चलिए हम बिना किस देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम लोग का पहला क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रोटी किस गैस के कारण फूल जाती है? तो रोटी फूलती है कार्बन डाइऑक्साइड के कारण रोटी फूल जाती है। जिससे हम लोग देखते हैं ना कि जब रोटी पकता है तो फूल जाता है, तो उसमें कौन सी गैस होती है? तो इसका आंसर होगा कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड के कारण रोटी फूल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लकड़ी के जलने से कौन सी गैस निकलती है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लकड़ी के जलने से कौन सी गैस निकलती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लकड़ी के जलने से कौन सी गैस निकलती है? तो इसका आंसर होगा कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड जब लकड़ी जलती है तो उसमें से गैस निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिगरेट के धुएं से कौन सी गैस पाई जाती है? तो सिगरेट के धुएं से गैस पाई जाती है, उसका आंसर होगा कार्बन मोनोऑक्साइड। सिगरेट के धुएं से कौन सी गैस पाई जाती है? तो इसका आंसर होगा कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। और इसकी हानि यह होती है कि ब्लड में ऑक्सीजन लेवल कम कर देता है, तो इसलिए किसी को भी सिगरेट नहीं पीना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रिज में कौन सी गैस होती है? तो इसका आंसर होगा फ्रिज में आइसोब्यूटेन गैस होती है। फ्रिज में कौन सी गैस होती है? तो इसका आंसर होगा आइसोब्यूटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ठंडी गैस कौन सी होती है? तो सबसे ठंडी गैस होती है, इसका आंसर होगा हीलियम। हीलियम सबसे ठंडी गैस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे जहरीली गैस कौन सी है? तो इसका आंसर होगा दुनिया की सबसे जहरीली गैस है, इसका आंसर होगा जाइलाल ब्रोमाइड। जाइलाल जाइलाल ब्रोमाइड जो कि दुनिया के सबसे जहरीली गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाड़ी के टायर में कौन सी गैस भरी जाती है? तो गाड़ी के टायर में गैस भरी जाती है, इसका आंसर होगा सामान्य तौर पर टायरों में अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन और बाईस परसेंट ऑक्सीजन मिलाकर भरा जाता है। तो गाड़ी में कौन सी गैस भरी जाती है गाड़ी के टायर में? तो इसका आंसर होगा सेवेंटी एट परसेंट नाइट्रोजन और ट्वेंटी टू परसेंट ऑक्सीजन भरा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? तो गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? तो इसका आंसर होगा हीलियम एवं हाइड्रोजन। हीलियम एवं हाइड्रोजन गैस भरी जाती है गुब्बारे में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा में उड़ने वाले गुब्बारे को क्या कहते हैं? तो हवा में उड़ने वाले गुब्बारे को कहते हैं हम लोग हाफर गुब्बारा। हाफर गुब्बारा कहते हैं उड़ने वाली गुब्बारे को। नेक्स्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे भारी गैस कौन सी होती है? तो सबसे भारी गैस होती है, इसका आंसर होगा रेडान। रेडान सबसे भारी गैस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस भरी जाती है? तो चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस भरी जाती है? तो इसका आंसर होगा नाइट्रोजन, क्योंकि जल्दी खराब ना हो इसलिए उसमें गैस भरा जाता है। नाइट्रोजन गैस भरी जाती है चिप्स के पैकेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, आप लोग का दिमाग में शायद घूम रहा होगा कि फुटबॉल में कौन सी गैस भरी जाती है? तो फुटबॉल में कौन सी गैस भरी जाती है? इसका आंसर होगा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन फुटबॉल में गैस भरी जाती है क्योंकि सबसे हल्का भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, सबसे हल्का गैस कौन सा होता है? तो सबसे हल्का गैस होता है, इसका आंसर होगा हाइड्रोजन। जैसे कि मैंने पिछले क्वेश्चन बताया था कि फुटबॉल में कौन सी गैस भरी जाती है, तो इसका भी आंसर होगा हाइड्रोजन। और सबसे हल्का गैस कौन सी होती है, तो इसका आंसर होगा हाइड्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, वर्तमान भारत में कुल कितने राज्य हैं? तो हमारे वर्तमान भारत में कुल राज्य हैं, राज्यों की संख्या है अट्ठाईस। कितने हैं? अट्ठाईस। भारत में वर्तमान में राज्य हैं अट्ठाईस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है? तो भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है, इसका आंसर होगा सिक्किम। सिक्किम होगा भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य है? तो भारत का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य है, इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश, जो कि इस इनकी जनसंख्या है उन्नीस पॉइंट पंचानवे करोड़, यानी कि बीस करोड़ लगभग जनसंख्या है उत्तर प्रदेश का। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।